अब राजनास सिंग कुछ कहें और बावाल नाओ ऐसा हो नहीं सकता है क्योंकि वो भारत के डिफिन्स मिनिस्टर है। उन्होंने कहा था कि सावरकर ने जो माफी मांगी वो गानी के कहने पर मांगी। और सावरकर के खिलाफ जूट फैलाया गया। बार बार यह बात कही गए कि उन्होंने अंग्रेजी सरकार के सामने अने को मर्ची पेटीशन फाइल की। लेकि सच्छाई है कि मर्ची पेटीशन उन्होंने अपने को रिहा किये जाने के लिए नहीं फाइल की थी। सामानत्या जो एक कईदी को पूरा अधिकार होता है कि मर्ची पेटिशन फाइल करना चाहे तोब कर सकता है महात्मा गांधी नुने कहा था कि आप मर्ची पेटिशन फाइल करो माफी कब मांगी 1915 से पहले गांधी कावा इंडिया में 1915 में वाट्सअब उनिवर्सिटी क्या कर रहे हो तुम क्योंकि वाट्सअब उनिवर्सिटी अभी लोगों को बेवकूफ बना रहे थी मुझे नहीं पता था कि राजनाथ सिंग भी उसमें एड है अब कुछ दिन पहले स्टॉक ब्रोकर राकेज जुन जुन वाला जिनको इंडिया का वारन बफे भी कहा जाता है वो पीए मोधी से मिले दे और पीए मोधी इसके बाद काफी ट्रोल हुए थे जिस तरीके का वो फोटो था अब ये मीटिंग भले कुछ दिन पहले हुई थी और उसी बीच एक चीज और देखने को मिली राके जुन जुन वाला ने सिर्फ नौ दिनों में 640 करोड रुपे की कमाई कर लिए इस शेयर से कुछ दिन पहले उनकी नई एरलाइन को केंडरी से मंजूरी मिली थी और इसी 502 रुपी प्रतिष शेयर पर कारोबार अभी कर रही है अब वेडिनस दे को टाटा मोटरस के जो शेयर थी उसकी कीमत 20 फीजदी से ज़्यादा बलोतरी कैसे होई ये सवाल है 30 सितंबर को कारोबार की संपती पर टाटा मोटरस 333.35 रुपे प्रतिष शेयर का कारोबार कर जो वेडनस डेयों को बढ़कर 502 पर हो गया दूसरे शब्दों में इस अवदी के दौरान प्रतियक शेर की कीमत 189 रुपे की वृद्धी है अब एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग टाटा मोटर्स की शेर होल्डिंग पैटरंस है उसके आधार पर इस साल एप्रेल जून में के तिमहाई में जुन-जुन वाला के पास 38,50,000 शेर थे अब ऐसे ही थोड़ी ना मुलाकात हुई होगी एंड आफ्टर रॉल हमारे राके जुन-जुन वाला इनके फैन है अब राजनीती में टिपली हो और सामने वाला पलेट के जवाब ना दे ऐसा हो नहीं सकता मध्यप् मैं कहते हैं कि आप मुझे में जो कुछ भी देखते हैं वो सिर्फ हाफ पैंट की वज़ा से और मुझे उस पे गर्व है कि मैं ऐसे संगठन का हिस्सा हूँ जो अपनी वैल्यूज और हाफ पैंट के लिए जाना जाता है अब ये भी प्राउट की बात होने लेगी कि एक औ पत्र की आवशक्तन नहीं है वीडी शर्मा ने आगी ये भी कहा कि इस हाफ मेंट ने कॉंग्रेस को जो है वो गिरा दिया है जिसके सदस से नात है पुरानी पुरानी पार्टी पुरानी हो गई है और इस हाफ पैंट की विचारदारा जोर पकड़ रही है तो चलो वीडी कॉंग्रेस से जो चल रही है वो आरेसस की है ना कि बीजेपी की